Hello everyone, Shivshakti channel में आप सबका स्वागत है। आज जो मैं वीडियो बनाऊंगी वो Twin Flames की करंट एनर्जी के ऊपर बनाऊंगी। Twin Flames की क्या करंट एनर्जी है उसके ऊपर ये वीडियो रहेगी। देखिए, सबसे पहले डिवाइन फेमिनाइन की बात कर लें हम यहाँ पर। डिवाइन फेमिनाइन इस टाइम बहुत ही ज़्यादा अगर ध्यान दे रही हैं तो वो अपनी क्रिएटिव साइड पर ध्यान दे रही हैं। आपकी क्रिएटिविटी सरफेस हो रही है। बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन इस टाइम अपना क्रिएटिव साइड पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रही हैं। It's mean आपका सैक्रल चक्र कहीं ना कहीं बैलेंस हो चुका है, ठीक है। अगर आप अपनी क्रिएटिव साइड पर बहुत ज़्यादा फोकस हैं, आप अपनी क्रिएटिव साइड पर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही हैं, आपकी क्रिएटिव साइड कुछ भी हो सकती है। आपका क्रिएटिव साइड आपका डांस हो सकता है, आपका सिंगिंग हो सकता है, आपकी कुकिंग हो सकती है, आपकी स्टडी हो सकती है, या आपको बहुत ज़्यादा आप ब्यूटी ब्यूटिशियन हो सकते हैं। मतलब कुछ भी आपकी कोई क्रिएटिविटी या शायर या शायरी या पोएम लिखना या कुछ भी डायरी लिखना, जो भी आपकी क्रिएटिव साइड है वो सरफेस हो रही है इस टाइम में, ठीक है। बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन अपना क्रिएटिव साइड जो अभी तक आ, कहीं ना कहीं हिडन था, आपका बचपन में कोई क्रिएटिव साइड था या इससे पहले आ, आपकी जर्नी से पहले या आपकी अवेकनिंग से पहले आ, आपके अंदर कोई ऐसा क्रिएटिव साइड था जो बहुत ही पावरफुल था, जिसकी वजह से आप अप्रिशिएट होते थे लोगों से, बट एक टाइम में वो क्रिएटिविटी आपकी कहीं ना कहीं हिडन हो चुकी थी, बट वही क्रिएटिविटी अब बार फिर से सरफेस हो रही है। डिवाइन फेमिनाइन अपने आप को आ, फिर से उसी हाई वाइब्रेशन में देख रही है जैसे वो पहले हुआ करती थी, ठीक है। तो इस टाइम बहुत सारी डिवाइन फेमिनाइन की क्रिएटिविटी जो है वो सरफेस हो रही है। अगर अभी आप की जो क्रिएटिविटी सरफेस नहीं हुई तो आप आगे देखेंगे कि आपके अंदर की कोई ना कोई जो क्रिएटिविटी थी वो धीरे धीरे सरफेस होने लगी है, ठीक है। ये तब होता है जब आपके अंदर की निगेटिविटी रिलीज़ हो जाती है, आप लो वाइब्रेशन से हाई वाइब्रेशन में जाने लगते हो, ठीक है। जब तक आप लो वाइब्रेशन में होते हो, आपके अंदर निगेटिविटी होती है, तब तक आप अपनी क्रिएटिव साइड पर फोकस नहीं कर पाते हो, आप अपनी क्रिएटिविटी साइड पर ध्यान नहीं दे पाते हो, क्योंकि आपके अंदर जो निगेटिविटी, आपका माइंड वहीं पे स्टक रहता है, ठीक है। आपका कोई इशू है या कोई ब्लॉकेज है, या हो सकता है आपके इशू ब्लॉकेज नहीं भी हो, आपका माइंड आपके काउंटर पार्ट पे ही स्टक है, ठीक है। आप अपनी जर्नी में कहीं ना कहीं ऑब्सेस्ड हो या आप किसी बात को लेकर अपनी लाइफ में स्टक हो, तो ये सब कुछ निगेटिविटी को इंडिकेट करता है, लो वाइब्रेशन को इंडिकेट करता है एंड लो एनर्जी को इंडिकेट करता है। बट जब डिवाइन फेमिनाइन इन सब चीज़ों से बाहर आ जाती है, ठीक है, तो उसकी लाइफ में ग्रोथ होने लगती है और ऐसा इस टाइम डिवाइन फेमिनाइन के साथ हो रहा है। इस टाइम डिवाइन फेमिनाइन अपने ना ही काउंटर पार्ट के इधर फोकस है, ना ही उसका आ, कोई इशू या ब्लॉकेज है, और ना ही किसी तरीके का ट्रिगर मिल रहा है। अगर ट्रिगर दे भी रहे हैं तो डिवाइन फेमिनाइन को पहले जैसे ट्रिगर नहीं हो रहे हैं, ठीक है। ये साइन होता है हीलिंग का। आप बहुत ज़्यादा हील हो चुके हो। बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन जिनकी एनर्जी मुझे पिक हो रही है, 95% डिवाइन फेमिनाइन हील हो चुकी हैं। और इसका साइन है आपका क्रिएटिव साइड पे वर्क करना, अपने करियर पे ध्यान देना, खुद पर ध्यान देना, सेल्फ लव करना, अनकंडीशनल लव करना, ठीक है, अपनी खुद की केयरिंग करना, और ये सब डिवाइन फेमिनाइन इस टाइम कर रही है और यही एनर्जी मुझे पिक हो रही है, जो कि एक हाई वाइब्रेशन की एनर्जी में है डिवाइन फेमिनाइन, ठीक है। डिवाइन फेमिनाइन का अपने काउंटर पार्ट की इधर ध्यान ना हो के खुद पर ध्यान है। डिवाइन मैस्कुलाइन कहाँ है अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता है डिवाइन मैस्कुलाइन डिवाइन फेमिनाइन को, सॉरी, ठीक है। डिवाइन फेमिनाइन पहले जिस तरीके से अपने पार्टनर पर स्ट्रक रहती थी, ऑब्सेस्ड रहती थी, ठीक है, अब उस तरीके का ना ऑब्सेशन है डिवाइन फेमिनाइन के अंदर, ना ही स्टक है, ठीक है। अगर कोई भी ट्रिगर मिल भी रहा है तो पहले जैसे ना ही लो होती है, ना ही उस एनर्जी में काफ़ी टाइम तक रहती है। और डिवाइन फेमिनाइन का कोई इशू भी है या कोई ब्लॉकेज है तो अब बहुत जल्दी उसको पहचान लेती है कि हाँ मेरे अंदर ये कमी है, मुझे इसको हील करना है, या मुझे इस बात से थोड़ा सा ट्रिगर हो रहा है तो मुझे यहाँ पर खुद को बैलेंस करना है, खुद को संभालना है। तो बहुत अच्छे से डिवाइन फेमिनाइन को अपने आप को संभालना आ चुका है, ठीक है। बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो चुकी है पहले से, ना ही इतना इमोशनल वीक है, ना ही मेंटल वीक है, ना ही फिजिकल इतना वीक नज़र आ रहा है जितना पहले डिवाइन फेमिनाइन हुआ करती। फिजिकली, मेंटली, इमोशनली बहुत ज़्यादा बैलेंस हो चुकी हैं डिवाइन फेमिनाइन, ठीक है। तो डिवाइन फेमिनाइन की इस टाइम बहुत ही आ, प्यारी एनर्जी है, हाई वाइब्रेशन की एनर्जी है, बैलेंस की एनर्जी है और हील हील की एनर्जी, हीलिंग की एनर्जी है, ठीक है। आप में से बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन जो हैं हील हो चुकी हैं, अपना बहुत अच्छे से ध्यान रख रही हैं, अपने डाइट पर ध्यान दे रही हैं, ठीक है, अपने करियर पे ध्यान दे रही हैं, अपने क्रिएटिविटी साइड पर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही हैं, ठीक है। आपकी जो क्रिएटिविटी है वो चारों तरफ अब लोगों को नज़र भी आने वाली है, ठीक है। अभी तक आपको एक बहुत ही इस नज़र से लोग देखते थे कि आप कुछ नहीं कर सकते, आप कुछ भी कुछ भी करने के लायक नहीं हो, ठीक है। अब वही लोग इस चीज़ को देखकर ये कहेंगे कि मुझे तो लगता था ये सामने वाली ये लड़की या आ, ये तो कुछ कर ही नहीं सकती, ठीक है। पर आज जब आ, पहले आपको देखा था और आज में बहुत अंतर नज़र आएगा लोगों को, ठीक है, जो इस चीज़ को देखकर हैरान हो सकते हैं।
और ये आपको खुद से नहीं बता, डिवाइन ये खुद कराएगा। आपकी जो भी क्रिएटिविटी, आपकी जो भी पावर है, डिवाइन ही सब सबकी नज़र में लाता है। आप कुछ भी नहीं करते हो, ठीक है। सब कुछ नेचुरली होता है जर्नी में, ठीक है। आप हील हो रहे हो, आप इनर वर्क कर रहे हो, आप लोगों को गाइड कर रहे हो, लोगों को हीलिंग प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है, लोगों को सर्व कर रहे हो, ये सब डिवाइन कराता है, ठीक है। इसके लिए आप हमेशा ग्रेटिट्यूड पे कीजिए डिवाइन को। आपकी जर्नी में अगर आप, आप बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में हैं, बहुत ज़्यादा बैलेंस हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी में हैं, तो ये बहुत ही पावरफुल साइन होते हैं। आपको बैलेंस होने के ये सारे साइन होते हैं जिसके लिए आपको हमेशा डिवाइन को ग्रेटिट्यूड पे करना चाहिए, राइट। और बहुत से डिवाइन फेमिनाइन के जो इशू है और ब्लॉकेज है अब पहले से बहुत ज़्यादा कम हो चुके हैं, चाहे वो फियर का इशू हो, चाहे वो ऑब्सेशन का इशू हो, चाहे वो आर्ग्यूमेंट का इशू हो, चाहे वो जेलस का इशू हो या हेट का इशू हो, ठीक है। जैसे पहले आपको अपने पर्सन को लेकर बहुत ज़्यादा हेट रहती थी, हेट, हेट की एनर्जी फील होती थी या जेलस की एनर्जी फील होती थी, अब वो आपके अंदर नहीं है। अब आप किसी को भी लेकर हेट नहीं फील करते हो, जेलसी नहीं फील करते हो। अगर आपके साथ कुछ कर भी रहा है कोई सामने वाला, आपका कोई फ़र्क नहीं पड़ता है जैसे पहले पड़ता था, ठीक है। तो आपके साथ अगर ये सारे साइन या सिम्टम्स मिल रहे हैं तो आप बैलेंस हो चुके हो और ये अभी की करंट एनर्जी डिवाइन फेमिनाइन की ही है, ठीक है। तो डिवाइन फेमिनाइन बहुत अच्छे से बैलेंस हो रही है, बहुत अच्छे से इनर वर्क कर रही है, बहुत अच्छे से अपने क्रिएटिव साइड पर ध्यान दे रही है, अपनी लाइफ में प्रोग्रेस कर रही है, ग्रोथ हो रही है। ये सारे साइन डिवाइन फेमिनाइन के इस टाइम मिल रहे हैं, ठीक है। आपको इस टाइम वाइट फैदर या वाइट बटरफ्लाई या रेनबो इंद्रधनुष बहुत ज़्यादा दिख रहा है, जो कि सेवन चक्रास बैलेंस का साइन होता है, ठीक है। और अगर आपको सेवन चक्रास बैलेंस दिख रहा है और आप बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस हो रहे हो और आपको लग रहा है कि आपके आसपास निगेटिविटी है, तो आपको अगर इंद्रधनुष दिख रहा है तो आपको बैलेंस करने की ज़रूरत है। बट यही साइन आपको दिख रहा है और आप बहुत ज़्यादा बैलेंस हो, आप बहुत ज़्यादा हैप्पी हो, आप मेंटल पीस फील कर रहे हो, इनर पीस फील कर रहे हो और आपको बहुत ज़्यादा रैम्बो के साइन दिख रहे हैं चारों तरफ, तो आप बैलेंस हो, ठीक है। डिवाइन आपको साइन दे रहे हैं कि आपके जो चक्रास हैं वो बैलेंस हो रहे हैं, अब आप धीरे-धीरे बैलेंस होने लगी हो, ठीक है। तो जिनको भी अभी भी इंद्रधनुष दिखना स्टार्ट हो चुका है या वाइट फैदर दिख रहा है या वाइट बटरफ्लाई दिख रहा है, ठीक है, और बहुत ही प्यारे कपल्स दिख रहे हैं, तो ये आप बैलेंस के, हैप्पीनेस के एंड मेंटल पीस के सारे साइन आपको दिए जा रहे हैं, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं डिवाइन मैस्कुलाइन की। देखिए डिवाइन मैस्कुलाइन का हील होना, बैलेंस होना डिवाइन फेमिनाइन के हाथ पर होता है, हाथ में होता है। जि, जितना डिवाइन फेमिनाइन खुद को बैलेंस कर लेती है, खुद को हील कर लेती है, उतना ही डिवाइन मैस्कुलाइन भी धीरे धीरे बैलेंस और हील होने लगते हैं। अगर इस टाइम आप बहुत ज़्यादा बैलेंस हैं, हील हैं, ठीक है, हाई वाइब्रेशन में है, तो ये आप समझ जाइए आपके पार्टनर भी बैलेंस होने से उन्हें कोई नहीं रोक सकता, हील होने से उन्हें कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। जैसे जैसे आप नेगेटिविटी से बाहर आने लगते हो, लो वाइब्रेशन से बाहर आने लगते हो, आपके पर्सन भी नेगेटिविटी से बाहर आने लगते हैं, लो वाइब्रेशन से बाहर आने लगते हैं। चाहे आप उनसे नो कांटेक्ट में हो, ठीक है, ठीक है, आप उनको आ, उनसे आपकी बात नहीं चल रही है तो आप नहीं समझ पाते उनके साथ क्या हो रहा है, तो आपको उन्हें देखने की ज़रूरत नहीं है उनके साथ क्या हो रहा है, आप खुद को देख लीजिए। अगर आपके अंदर चेंज आ रहे हैं, आप चेंज हो रही हैं, तो हंड्रेड परसेंट आपके पर्सन भी चेंज हो हो रहे हैं, ठीक है। अब आप ये मत सोचिएगा मैम ने बोल दिया है तो मैं देखूँ जाकर मेरे पार्टनर हील हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, ठीक है, ऐसा आपको नहीं करना है। आप खुद पर ध्यान जितना देंगे आपके पार्टनर भी खुद पर ध्यान देंगे, ठीक है। वो थर्ड पार्टी में ना जाकर खुद पर ही फोकस करने लगेंगे। क्या होता है थ्री डी में जितना आप अपने पार्टनर के पीछे भागते हो, आपका पार्टनर थर्ड पार्टी के पीछे भागता है, ठीक है। आप जितना को डिपेंडेंसी में रहते हो, आपका पार्टनर भी को डिपेंडेंसी में रहता है। बट जब आप इन सब इशू से बाहर आ जाते हो, आपका पार्टनर भी धीरे धीरे इन सब इशू से बाहर आने लगते हैं। कुछ ब्लॉकेज आपके और आपके पार्टनर के अलग भी हो सकते हैं, जैसे आ, मनी का इशू है, बहुत से डिवाइन फेमिनाइन इम्बैलेंस होती हैं मनी को लेकर, पार्टनर आपके डिवाइन मैस्कुलाइन बैलेंस होते हैं मनी को लेकर, कुछ डिवाइन फेमिनाइन मनी को लेकर बैलेंस होती हैं, तो कुछ काउंटर पार्ट जो आपके डिवाइन मैस्कुलाइन है वो मनी को लेकर इम्बैलेंस होते हैं, और कुछ केसेस में दोनों मनी को लेकर बैलेंस होते हैं। बट एक टाइम आता है बैलेंस मनी को लेकर आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, ठीक है, चाहे डिवाइन फेमिनाइन हो या डिवाइन मैस्कुलाइन हो, ठीक है। तो आप जितना हील हो चुकी हैं उतना ही आपके पर्सन भी हील हो हो रहे हैं, बट आप अभी हील हैं तो उनको थोड़ा और टाइम लगेगा, ठीक है। आप उनको स्पेस दीजिए, आप उनको ज़्यादा परेशान मत कीजिए, और ना ही कर भी रही हैं, आप कर भी नहीं रही हैं अपने पार्टनर को परेशान, ये मुझे पता है, ठीक है। आप खुद पर ही फोकस है, ये मैं आपको बता रही हूँ ये बात कि अगर आप खुद पर फोकस हैं और आप खुद में चेंज ला रही हैं तो आपके पर्सन भी हंड्रेड परसेंट चेंज हो रहे हैं, ठीक है। वो कब आएंगे कब नहीं आएंगे आपको फ़र्क नहीं पड़ता है, पर इतना आप ध्यान रखिए, इस बात को मार्क कर लीजिए कि आपके पार्टनर डिवाइन टाइमिंग में आपके पास आ जाएंगे, ठीक है। आप अपने सोल पर्पस पे लग जाएंगी, आप अपने सोल पर्पस को करने लगी हैं, या आपको अब ये समझ में आ गया कि मैं इस अर्थ पर किसी पर्पस से आई हूँ, ठीक है, वो पर्पस मुझे पूरा करना है, ठीक है। आपको थ्री डी मटेरियल वर्ल्ड इतना आप पर इफेक्ट नहीं डाल रहा है कि मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, मुझे पार्टनर चाहिए, ठीक है। ये सबकी चॉइस होती है कि मुझे अपना काउंटर पार्ट ही चाहिए, ये डिवाइन भी जानता है। बट जब आप इतना ज़्यादा इनर वर्क कर रही हो, इतना ज़्यादा खुद को हील कर रही हो, जिस पर्पज़ से आप इस अर्थ पर आई हो वो वर्क कर रही हो, तो आपका काउंटर पार्ट आपको क्यों नहीं दिया जाएगा? ज़रूर दिया जाएगा, बट वो डिवाइन टाइमिंग पर ही दिया जाएगा। आपके टेस्ट होते हैं, आपका बार बार टेस्ट लिया जाता है। एक बार में आप इतना ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में चले जाते हो, इतना बैलेंस हो जाते हो, बट डिवाइन वहाँ पर एक ऐसा टेस्ट ले लेता है, आप फिर से लो हो जाते हो, ठीक है। तो अगर आप अभी इस टाइम बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में हो, ठीक है, बैलेंस हो, तो आप ये मत सोचिएगा अब आगे कुछ नहीं होगा, अब तो सब ठीक है। डिवाइन कभी भी आपका टेस्ट ले सकते हैं, आपके पर्सन के थ्रू आपका टेस्ट ले सकते हैं, आपकी फैमिली के थ्रू आपका टेस्ट ले सकते हैं, आपका कार्मिक पार्टनर के थ्रू टेस्ट ले सकते हैं। हो सकता है आप बैलेंस है, हाई वाइब्रेशन में है, आपके कार्मिक ने आपको कॉल कर दिया, ठीक है, आपने देखा कि मेरा कार्मिक पार्टनर चेंज हो गया है, पहले से बहुत चेंज आ गया, आप उनसे बात करने लगी या आप उनसे रिलेशनशिप के बारे में सोचने लगी। तो इन सब चीज़ों में आपको नहीं फंसना है। ये एक इल्यूज़न होता है, ये एक टेस्ट होता है जो बार बार कार्मिक पार्टनर आ, आपको आकर डिस्टर्ब करते हैं, ठीक है। तो तो डिवाइन फेमिनाइन तो बहुत ज़्यादा बैलेंस है, आपके काउंटर पार्ट भी अब बैलेंस हो रहे हैं, वो भी अब थर्ड पार्टी पे इतना ध्यान ना देकर खुद पर ही ध्यान दे रहे हैं, खुद पर ही फोकस कर रहे हैं। जिस तरीके से थर्ड पार्टी कहते हैं ना, आपको बिल्कुल तोड़ के रख देती है, ठीक है, आपका सोल शॉक बार बार देती है और आपको बार बार परेशान करती है। तो डिवाइन मैस्कुलाइन भी अब इस तरीके की एनर्जी में है कि वो थर्ड पार्टी पे ध्यान ना देके खुद पर ध्यान दे रहे हैं, उसको जहाँ जाना है जाए, उसको जो करना है करे, ठीक है, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और डिवाइन मैस्कुलाइन का अगर ध्यान भी है तो वो उन पर, उनका भी खुद पर ही ध्यान है, ठीक है। अगर कोई माइंड में आता है तो वो डिवाइन फेमिनाइन ही माइंड में आती है। हो सकता है उनके अंदर कोई फियर इशू हो जो अभी आपसे कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं या नहीं कर पा रहे, क्योंकि कभी-कभी इतना बड़ा इशू हो जाता है आपके और आपके पार्टनर के बीच में कि सामने वाला बात करने से डरता है। बट आप उसको भी टेंशन, उसको भी लेकर आप टेंशन मत लीजिए। जब डिवाइन कराता है तो सब कुछ, सब प्रॉब्लम, सारी निगेटिविटी, सब कुछ दूर हो जाता है, ठीक है। जब कायनात आपको मिलाने पर आती है ना, तो कोई भी इशू, ब्लॉकेज पर्सन आपके बीच में नहीं आ सकता। अगर कोई आता है तो वो डिवाइन आते हैं और आप दोनों को एक करते हैं। तो इस बात की तो आपको टेंशन लेनी नहीं है कि आप दोनों कब एक होगे, कब आपका रीयूनियन होगा, ठीक है। डिवाइन टाइमिंग पर आपका रीयूनियन ज़रूर होगा, ठीक है। तो ये थी आज की एनर्जी, बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।